Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. तो फ्रेंड्स आज हम लोग बनाएंगे perfect measurement के साथ परफेक्ट dhokla. ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बहुत ही स्पंजी और बहुत सॉफ्ट dhokla आप घर में ही बहुत इजी तरीके से बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। तो इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में हम लोग एक कप पानी लेंगे। यहाँ पर मैंने measurement के लिए एक कप ले लिया है, आप कोई भी कटोरी measurement के लिए एक रख ले। तो मैंने एक कप लिया है, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच सिट्रिक एसिड। इसमें हम लोग ऐड करेंगे चार चम्मच चीनी, तीन चार, और इसमें अब ऐड करेंगे हम लोग आधा चम्मच नमक और डेढ़ चम्मच मूंगफली का तेल। यदि मूंगफली का तेल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल रिफाइंड भी यूज कर सकते हैं। अब हम लोग इसे अच्छी तरह फेंट लेंगे लगभग जब तक जब तक कि चीनी मेल्ट ना हो जाए। ये हमारी चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब ये मैंने लिया है दो कप बेसन, इन्हें मैंने छन्नी से छान लिया था। अब ये हम लोग इसमें ऐड करेंगे और इसको धीरे धीरे मिक्स करेंगे। वैसे तो आपने छाना हुआ है, अब इसमें थोड़ा सा हींग ऐड कर रही हूँ और ये मैंने अदरक और हरी मिर्च का दरदरा कूट कर पेस्ट तैयार किया हुआ था, तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ। एक चम्मच ये ऐड कर रही हूँ। एक पिंच हल्दी डालेंगे, वो आप ना भी डालें तो कोई बात नहीं, सिर्फ कलर के लिए हम लोग ऐड करते हैं। अब मैं इसको धीरे धीरे फेंट लूंगी। वैसे तो आपने बेसन छाना हुआ है तो इसलिए लम्स नहीं बनेंगे, उसके बाद भी लेकिन आप धीरे धीरे से अच्छी तरह फेंट लें। ये देखिए बैटर हमारा रेडी है। अब इसे हम लोग 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। अब हम लोग जिस बर्तन में हम लोगों को dhokla बनाना है उसे ऑयल से या घी से ग्रीस कर लेंगे। अब हम लोग स्टीमर रेडी कर लेते हैं। जिस भी कढ़ाई में या भगोने में आपको बनाना है उसमें नीचे पानी डाल दें और एक कटोरी रख दें और इसको ढककर गर्म होने के लिए रख दें। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम लोग इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच बेकिंग सोडा, जिसे हम लोग खाने का सोडा भी कहते हैं। तो ये हम लोग इसमें ऐड करेंगे और इसको एक ही डायरेक्शन में लगभग 30-40 सेकंड तक चला देंगे। और उसके बाद जिस बर्तन में हम लोगों को डालना है, ऑयल से ग्रीस किया हुआ था, उसमें इसको ऐड करके दो, सिर्फ दो या तीन बार टैप करेंगे। उसके बाद इसको इसमें स्टीमर में रखकर और लगभग 25 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढककर रख देंगे। उसके बाद हम लोग इसका इतने तड़का तैयार कर लेते हैं। एक पैन को गर्म करके उसमें एक चम्मच रिफाइंड डालकर उसमें राई डालकर हरी मिर्च स्लाइस में कटी हुई और करी पत्ता डालकर इसे भून लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप पानी। अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे थोड़ा सा चीनी, लगभग दो चम्मच, आधे चम्मच नमक और आधा नींबू का रस। अब चीनी मेल्ट होने तक हम लोग इसे पका लेंगे। हमें कोई चाशनी वाशनी रेडी नहीं करनी है, सिर्फ इसको नॉर्मल मेल्ट होने देना है। अब इसको हम लोग गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हल्का ठंडा होने के लिए रख देंगे। मैंने इसको बीच में भी एक बार चेक किया था, तब ये कच्चा था, तो अभी आप देख सकते हैं नाइफ एकदम क्लीन है, तो इसका मतलब हमारा dhokla बनके रेडी है। अब इसको हम लोग ठंडा करके साइडों से पहले निकाल लेंगे। उसके बाद इसको ऐसे प्लेट रख के और मोड़ कर उतार बाहर निकाल लेंगे। तो लीजिए हमारा dhokla बनके रेडी है। अब हम लोग इसे काट लेते हैं।
ये मैंने ढोकले को काट लिया है। अब इसके ऊपर जो हम लोग पानी डालेंगे वो हम लोग हल्का ठंडा करके डालेंगे। मीन्स हम लोगों को एकदम गर्म नहीं ऐड करना है। यदि आप गर्म ऐड करेंगे तो आपका सारा ढोकला मेल्ट हो जाएगा। तो ये मैंने इसके ऊपर ऐड कर दिया। लीजिए हमारा स्पंजी सॉफ्ट ढोकला बनके रेडी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, घर में बहुत टेस्टी बनता है।